ये भी उल्लेख किया कि bloody daddy को ओटीटी रिलीज के लिए डिज़ाइन किया गया था और एक बड़ी नाटकीय रिलीज कार्ड पर कभी नहीं थी। उन्होंने कहा, ये कुछ ऐसा है जिसकी हमने तीन साल पहले योजना बनाई थी। ओटीटी के लिए कई लोगों ने मुझसे पूछा कि हम इसे सिनेमाघरों में रिलीज क्यों नहीं कर रहे हैं, लेकिन हमने इसे ओटीटी के लिए डिज़ाइन किया था। उन्होंने आगे खुलासा किया कि प्रदर्शकों ने उन्हें बुलाया था और उन्हें सिनेमाघरों में अपनी फिल्म रिलीज करने के लिए कहा था। आज फिल्म देखने के बदलते माध्यम के बारे में अपने विचार साझा करते हुए उन्होंने कहा, कुछ साल पहले जो लोग बदलाव के लिए खुले थे, उन्होंने महसूस किया कि यह वास्तविकता है और यह होने जा रहा है। घर पर सामग्री देखना एक आरामदायक अनुभव की तरह है और थिएटर जाना एक इवेंट एक्सपीरियंस की तरह है जहां आप थिएटर जाते हैं और परिवार के साथ एक दिन बाहर बिताते हैं। इसलिए वे दोनों सह अस्तित्व में रह सकते हैं। वे एक दूसरे को खा नहीं रहे हैं। हालांकि बहुत से लोग ऐसा चाहते थे फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज होगी। प्रदर्शकों ने फोन किया और हमें।